इंडिया लेकिन इन तीन दिनों में राम मंदर में नगत चड़ावाही लगभग चार करोट से जादा का आ चुका है इस बात की जानकरी वेच्पी प्रवक्ता शरत शर्मानी दी है संगठन के लोग थे या हमके पदाधिकारी थे उन्होंने कहा था कि जब ये मंदर बनने लगेगा तो महालक्षमी का वास हो जाएगा यहाँ पर क्योंकि भगवान विश्णू जी स्वैम जब भी राजमान हो गए हैं तो उनके सानिध में मा का वास्त होना ही है तो आज करोडो रुपै की धन्रासी है वो इसी का आधार है और इसी प्रकार से बढ़ोत्री हो रही है तीसना चौटा देने लगवग कितना अमाउंड का जहां तक है आनलाइन जो देने वाले लोग हैं वो तो सीधे बैंकों में भेज रहे हैं और बैंकों में भेजने के कारण जो है उसकी गिंती तो उन्हीं से पराप्त होगी लेकिन जो नगत धनरासी भेज रहे हैं वो कोई दानपात्र में जाल रहा है और कोई जो है आकर रसीदें कटा रहा है तो रसीद और दानपात्र में जो नों में अंतर है क्योंकि आनलाइन देने वालों का तो आकड़ा भी नहीं आया है लेकिन जो धनरासी इसमें दानपात्र में आ रही उसको प्रदिन गिनते हैं बैंक क लोग आकर और बैंकों के लोग जब आते हैं तो उसकी बगायदे गिंती होने कि उसमें अंकित किया जाता है अंकों को तो इस परकार से अभी दो-तीन दिनों के अंदर जो है करोडों चार करोड के आसपास जो है जमरासी आई है ऐसा बताया जा रहा है झाल झाल